मन पूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन पूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे माता कहें ये पूत्र हमारा बेहन कभी बीरा मेरा माता कहें ये पूत्र हमारा बेहन कभी बीरा मेरा भाई कहें ये भुजा हमारी नारी कहें नर मेरा मन पूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे पहले सभी कहते हैं कि ये भाई हमारा है भाई तो कहता है कि भूजा ही मेरी है दूसरी मा कहती है ये मेरा बुत्र है और नारी कहती है नर मेरा ये कब तक है जब तक इस सरीर के अंदर सांस चल रहा है लेकिन जिस दिन ये सांस निकल जाता है उस दिन क्या होता है जनम जनम तक माता रोवे कर गए ओ आस पराही मन फूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे मात पकड कर माता रोवे बाह पकड सगो भाई मात पकड कर पतनी रोवे बाह पकड सगो भाई पेट पकड के माता रोवे हनस अकेला जाई मन फूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन फूला फूला रोवे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत में कैसा ना तारे माता कहती है कि पुत्तर मेरा है और बहन कहे कि बीरा मेरा और भाई कहता है कि ये तो मेरी दूसरी बुजा है इसके मिना तो मैं रहे भी नहीं सकता और नारी कहती है कि ये मेरा पती है तो उससे मैं जीव को एहनकार हो जाता है लेकिन जिस दिन इस सरीर से सांस निकल जाता है, सरीर छूट जाता है, तो उस समय क्या होता है, जो कहते थे कि हम तेरे बिना एक दिन भी नहीं रह सकते, क्या उसके जाने की पश्चार ये संसार रुक जाता है, कब भी नहीं रुकता, बोजन भी समय पर होता है, सारे त्युह अहार भी आते हैं सब कुछ होता है लेकिन ये सिर्फ हमें एंकार है कि अगर हम घर में नहीं ओगे तो नजाने क्या हो जाएगा अ लेकिन जबखरका कर मेहतव किसका है कि सरीर का नहीं है स्वास का है आत्मा का है आत्मा जैसे ही सरीर से परे हुई तो उस सरीर को कोई भी नहीं पूछता अगर आज किशी की मुर्ति हुई है तो दूसरे दिन तक कोई उसका इंतजार नहीं करता कि क्या पता ये वापिस खड़ा हो जाए कोई इंतजार नहीं करता अगर उससे इतना प्रेम होता उस शरीर से, तो फिर उसे क्यों जलाते हैं, लेकिन चार गजी गज़ गजी मंगाया, चड़ा काट की गोडि पिर फैसे ही उस शरीर को छोड़ा, तो छोड़ते ही उसकी काट की गोड़ी उसके लिए त्यार कर दि जाती है कि अब इसे जादा घर में ना रखो तो फिर हम अच्छे कहा हैं अगर हम अच्छे होते तो हमें घर में रखा जाता वो आत्मा है जो परमात्मा से बिछुड़ी हुई है और सरीर छूटते ही क्या करते हैं चारगजी चारगजी मंगाया चड़ा काठ की घोड़ी चारों कोने आग लगा दी वूंक दियों जैसे होली मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का जूठा ना तारे जूठा ना तारे जगत का जूठा ना तारे जूठा ना तारे जगत का जूठा ना तारे जूठा ना तारे जगत का जूठा ना तारे जब इस सरीर को जला दिया जाता है तो पूरा परिवार सामने खड़ा होता है जो हमारे थोड़ी शी चोट लगने पर सारे रिष्टेदार इकठे हो जाते हैं मिलने के लिए अगर छोटा सा एक्सिडेंट भी हो जाए तो सारे रिष्टेदार आते हैं कि क्या हो गया क्या हो गया क्यों क्योंकि तब तक उसमें आतमा होती है लेकिन जिस दिनी आतमा इस सरीर को छोड़ देती है तो पूरा खांदान सामने खड़ा होता है और वो धक-धक करके जल जाता है कोई भी पास में नहीं जाता हाट जले जैसे चले लाकडी केस जले जैसे घागा सोने जैसी काया जल गई कोई न आवे पासा मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत में कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत का कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत का कैसा ना तारे मिटी चुन चुन घर ये बनाया कहता था घर मेरा कितने मैनत करते हैं, कितने लोगों से जूट बोलते हैं, कितने पाप करते हैं, कितने लोगों का विश्वास तोड़ते हैं, किस लिए तोड़ते हैं एक घर बनाने के लिए, अपने पापी पेट को पालने के लिए, परिवार रेता है कि ये घर हमारा है ये परिवार हमारा है मिटी चुन चुन घर ये बनाया कहता था घर मेरा पिटी चुन चुन घर बनाया कैता था घर मेरा तेरा है ना मेरा है चड़िया रहन बसेरा मन फूला फूला फिरे जगत में कैसा ना तारे मन फूला फिरे जगत का कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे ओ कैसा ना तारे जगत का कैसा ना तारे मन भूला भूला फिरे जगत का कैसा नाता रे